आज हम लोग खाटूर स्याम जी का मंदीर आए वे हैं बहुत भागी से होगा जी का भी दर्शन होते हैं तो दर्शन होते हैं और यह हमें लाल फूल चौट आए वेगा आप बहुत पेमस कुलर वालग चाट के लिए हालो दोस्तों वेलकम बैक टू माई चैनल और आप लोग का न्यू ब्लॉग में स्वागत है और आज हम बहुत एक्साइटेड एजब स्कूल में उन्होंका लंच ब्रेक वा था तब मेरी फ्रेंट का मैसेज आया वा था और वो राची आई हुई है च्छतिसगर थे पेरी ए कि यह देखें लिफ्ट आ गया है कि हम लोग इसे क्रॉस कर रहे थे तो सोचे क्यों ना मंदीर का जैशन कर लियो और मेरी फ्रेंड भी एक्षाइटेट थी कि चलिए खाटू स्याम जी का मंदीर है तो आज हम लोग दोनों का ही दिन काफी अच्छा है कि भगवान अब लो लोग अपने द्वार पर बुलाएं और हम लोग दर्शन करने आये खाटू स्याम जी का आप लोग दर्शन कर लीजिए तो अब लाग आज है अज है आज है यह लालपूर चौक में जो प्लाजा रोड के साइड जाता है वह इनका चाट काफी फेमस है और इसलिए फेमस है कि आप देख सकते हो यह कुलड में खिलाते है आज कल जैसे ट्रेंड चला हुआ है वैसे यह बनारस का है इसे बनारस में भी बहुत जादा कुलड में खिलाया जाता है चाट उधर साइड कुलड में एक चौड़ी सबजी तो अज अपने जारकट में भी आ चुका है कुलड चाट तो चली फिर टेस्ट करते है और यह चाट का कोई जादा प्राइज नहीं है सबका 40 रुपे प्राइजी भाईया काफी दिन से चुटी पेते मैंने दो बर आकर यहां से रिटन होके गई हूं अब मुझे यह फाइनली मीले तो आश चलो आज मीले हैं तो टेस्ट करते है चाट का कि इनका चाट का टेस्ट कैसा है और खासियत क्या है आप देख सकते हो तो इसमें चाट के ऊपर दही और फिर जो निमकी होता है वो और पनीर भी यह क्रस्ट करते काफी डिप और अब देखे हम लोगा भी चाट रेडी हो गया है काफी अच्छा है बस अब भैय अब पनीर करस्ट करो पनीर भी थोड़े क्वइन के डिप नाम के लिए निया डाला गया है और अब लोग टेस्ट करके आप बिको बताते हैं कि चाट का टेस्ट कैसा है और कैसा लगता ह आपने चार्ट राई कर जाएं यह जाने के लिए करवारी हूँ क्योंकि मम्मी को भी वेट रहता है कि हम लोग बाहर जा रहे तो कुछ उनके लिए भी लेकर जाएं और आप लोग से भी रिक्वेस्ट करते गर आप लोग के भी घर में गार जी अने मम्मी पापा तो उनके लिए कुछ लेकर जाएं उन्हें भी काफी अच्छा था और फॉर्टी रूपी स्प्राई था आप यह पत्तल का दोना में खा रहे हुए कुलड में खा रहे हैं और टेस्ट काफी अच्छा था टिक्या चाट था समोसा चाट था टमाटा चाट था और अभी जब घर आ रहे थे तो खाटू स्याम जी का मंदी था हमेसा देखते थे बट कभी गया नहीं थे बहुत टाइम हो गया में सा कॉले जाना जाना उस सुनकर ही पूरा अजीब सा फील होने लगा बहुत अच्छा तक्तम पॉजटी फील हो रहा था अगर कभी आप लोग के पास भी टाइम मिले तो एक बब घवांदी का मंदीर दर्शन करके आज आया करिए आप लोग अभी जो परिशानी रहेगी उसे बहुत सांती मिलेगी और शायद उस परिशानी से आप लोग सौल भी हो जाए उस परिशानी का और आप लोग को खुशी भी मिलेगी मंदीर जाकर तब चलिए ठीक है अब आप लोग से नेक्स ब्लॉग मिलते हैं तब तब आप लोग मेरे वीडियो को लाइक, कमेंट, सब्सक्राइब, शेयर कर ना ना भूले, बबाई, चिक के